नमस्कार, India News Rajasthan देख रहे हैं आप, मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। चक्रवात बिपरजॉय ने अपना कहर देश के कई राज्यों पर बरपाया है। गुजरात के बाद चक्रवात बिपरजॉय का सबसे ज्यादा बुरा असर राजस्थान पर साफ नजर आया। यहाँ के कई इलाकों में लगातार बारिश हो रही है। भारी बारिश की वजह से यहाँ पर नदी और नाले उफान पर हैं। जालौर में लगातार छत्तीस घंटे की बरसात से हालात बिगड़े हुए हैं। इसके अलावा सिरोही और बाड़मेर में भी बाढ़ जैसे हालात बने हैं। साइक्लोन बिपरजॉय के असर से हुई भीषण बारिश में अजमेर से लेकर पाली तक के इलाके में पानी भर चुका है। इस बीच मौसम विभाग ने अभी बारिश से राहत नहीं मिलने की संभावनाएं भी जताई हैं। फिलहाल राहत और बचाव कार्य टीम अति संवेदनशील इलाकों से लोगों को निकालकर सुरक्षित जगहों पर पहुंचा रही है। जालौर के रानीवाड़ा के सुरावा का बांध टूटने के सांचौर शहर में पानी घुस आया। दुकानों में पांच से छह फीट तक पानी भर गया। वहीं अजमेर के अस्पतालों में लबालब पानी भरा हुआ नजर आ रहा है। पाली, जोधपुर, सिरोही में बारिश की वजह से बड़ी बर्बादी नजर आई। यहाँ के कई ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर बाढ़ के हालात बने हुए हैं। राजस्थान के आपदा और राहत सचिव पीसी किशन ने कहा कि बाड़मेर, जालौर और सिरोही समेत राज्य के कई हिस्सों में अगले पंद्रह से बीस घंटों में भारी बारिश का अलर्ट है। हमारी टीमें अलर्ट पर हैं। पिंडवाड़ा, आबू रोड और रेवाड़ के कई बांध अब भी भर चुके हैं। नदी नाले उफान पर हैं। सिरोही के बतिसा बांध का जलस्तर तीन सौ पंद्रह मीटर है और बांध से पानी छोड़ा जा रहा है। मौसम विभाग के अनुसार रविवार को पाली के एरडपुरा रोड में दो सौ छब्बीस मिलीमीटर और सिरोही में एक सौ पचपन मिलीमीटर, जालौर में एक सौ तेईस मिलीमीटर और जोधपुर शहर में इक्यानवे मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। राज्य आपदा राहत बल यानी कि एसडीआरएफ के कमांडेंट राजकुमार गुप्ता के मुताबिक जालौर के भीनमाल कस्बे की बाढ़ प्रभावित ओट बस्ती में फंसे उनतालीस नागरिकों को बचाया गया। बाड़मेर और राजसमंद जिलों में बारिश से जुड़ी दो अलग अलग घटनाओं में एक महिला समेत चार लोगों की मौत की खबरें भी सामने आई। बाड़मेर के सेवड़ा थानाध्यक्ष हंसाराम के मुताबिक गंगासरा गांव में रविवार की सुबह दो नाबालिग भाइयों की तालाब में डूबने से मौत हो गई। शवों को बाहर निकालकर पोस्टमार्टम के बाद उनके परिजनों को सौंप दिया गया। वहीं राजसमंद पुलिस कंट्रोल रूम से मिली जानकारी के मुताबिक राजसमंद के बघोटा गांव में प्रेम सिंह राजपूत की जमीन खिसकने और केलवा थाना क्षेत्र की लालीबाई की घर की बालकनी गिरने से मौत हो गई। मौसम विभाग की तरफ से अगले चौबीस घंटे के लिए पाली, सिरोही, राजसमंद और उदयपुर में रेड अलर्ट जारी किया है। अधिकारी ने ये बात कही कि अजमेर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, टोंक, बूंदी, जयपुर, नागौर और जालौर में छिटपुट जगहों पर भारी बारिश से हल्की बारिश हो सकती है और भी ज्यादा बारिश हो सकती है। शर्मा ने ये बात भी कही कि हनुमानगढ़, गंगानगर, चूरू और बीकानेर में भी हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। आप सभी घरों में रहें, सुरक्षित स्थान पर रहें, ज्यादा जरूरत ना हो तो बाहर ना निकलें। तमाम और भी बड़ी जानकारी आप सभी तक पहुंचाएंगे। बने रहें India News Rajasthan के साथ। धन्यवाद।